हेलो मैं लवली वीवर्स वेलकम टू मैं चैनल भूक इनकुक आज मैं आपके साथ शेयर कर रहे हूँ कीमा ब्रेड रोल्स बनानी की रेसिपी ये रोल्स बहुत ही जादा यमी बहुत ही मज़ीगे बनते हैं और साथ में इसे बनाना भी बहुत ही आसान है तो चलिए रेसिप से बारिक बारिक साथ चौप करके आड़ किया है प्यास को बस एक से दो मिनट के लिए हम फ्राइ करेंगे यानि कि बस इसका हलका सा कलर चेंज होने तक फ्राइ कर लेना है तो देखिए जैसे इसका कलर चेंज हो जाता है इसमें हम आड़ कर लेंगे कीमा कीमे को मैंने अच काफी सारा पानी होता है तो यह रिलीज होता है तो इसी तरह से हम ने BY इम जिसे भी एक से 2 मिनिट के लिए हमें पाकाना है ताकि अधरक लसन का किसी भी तरह का कच्छा पन कच्छा फ्लेवर ना रहे मिक्स कर लिया है अच्छे से अब हमने इसमें आड़ कर लेना है बाकी के मसाले जिसमें मैंने लिया है 1 teaspoon नमक, 1 teaspoon चिली फ्लेक्स, 1 teaspoon चाट मसाला, 1 teaspoon गरम मसाला और 1 teaspoon लिया है धनिया पाउडर सारे ही मसालों को इसमें आड़ कर लेंगे और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि सारे ही मसाले अच्छी तरह कमबाइन हो जाए और जो कीमा हमने बनाया है वो भी पूरी तरह से कुक हो जाया पूरी तरह से गल जाया और मसालों के भी किसी तरह की कच्छापन ना रहे तो देखे हमने मसालों को भी अच्छे से भून लिया है कीमा भी पक चुका है अब फ्लेम को आफ कर देना है और इसमें हम आड़ कर लेंगे हरा धनिया तो टोटल कीमा साथ से आठ मिनट में अच्छे से कुक हो जाता है क्योंकि ये बहुत छोटी छोटी से पीसे होते हैं तो आसानी से गल जाता है हरा धनिया आड़ कर दिया फिलिंग रेड़ी है इसे साइड में रखते हैं और यहां हमने लेने हैं कुछ ब्रेड के स्लाइस तो इस रेसिपी के लिए आप फ्रेश ब्रेड का है इस्तिमाल करें इससे आपके रोल्स बहुत अच्छे बनेंगे इन एजिस को हम कट करके नि आपकाल लेना है तो देखें यहां पर मैंने यह कुछ ब्रेड को इस तरह से इनके अजिस को हटा लिया है अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में तो ब्रेड रोल्स को कोट करने के लिए हमें अंडा चाहिए होगा तो यहां मैं दो अंडे का इस्तिमाल कर रहे हूं अंड यह पर अगमाल नियुक्रत का क् दिलेगिNT है इस तरह से स्कॉइज कर लेना है और इसके सारे ही पानी को इससाधिक लेना है bread में से सारे पानी को इस तरह से निचोर कर निकाल लेना है तो देखे bread का slice काफी soft सा हो जाता है और फिर इसके center में हमने रख देनी है एक से देड़ शमच के बराबर कीमे के filling और फिर इसे pack कर लीजिए बिल्कुल roll की तरह तो ये बहुत आसानी से stick हो जाते क्योंकि bread soft होने पर बिल्कुल आटी की तरह हो जाता है तो ये बहुत आसानी से इस तरह से stick हो जाता है सभी sides को बहुत अच्छे से pack कर लीजिए क्योंकि हमें इसे deep fry करना है तो ये कहीं से भी खुले ना ही इसलिए एक बर इस तरह से roll कर लेंगे हलकी हातों से और ये लीजिए हमारा ये एक roll बनके तयार हो गया है ठीक इसी तरह से हम सारे ही rolls बना कर तयार कर लेंगे तो देख लेते हैं कैसे बनाना है बस bread के slices को पानी में थोड़ा सा dip करना है सारा पानी उसका squeeze कर लीजिए सेंटर में थोड़े से filling रख देंगे और इसे roll करके अच्छे से सभी साइट से pack कर लीजिए तो इसे इन bread rolls को बनाना बहुत ही आसान है बहुत ही quick सी recipe है बहुत ही जटपड बनके ये तयार हो जाते हैं तो देखे थोड़ा सा हलका सा हमने इसे roll किया है और हमारे ये bread rolls बनकर यहां तयार हो गये है कुछ bread rolls मैंने तयार कर लिए है अब चलते हैं इसके next process में तो यहां जो हमने अंडा फेट कर रखा हुआ था एक एक करके हम इन bread rolls को इसमें dip करेंगे और तेल में fry कर लेंगे तो मैंने oil पहले से ही गरम करने के लिए रखा हुआ था करमा गरम तेल में एक एक करके इन rolls को हम डालते रहेंगे तो आप चाहे तो इन bread rolls को बिना अंडे की coating से भी बना सकते हैं डिरेक्ली आप इसे fry कर लेजिए और अगर आप इसके ऊपर की layer थोड़े से क्रिस्प चाते हैं तो आप उपर bread crumbs लगा कर भी इसे बना सकते हैं एक तू मिनट के लिए हम एक साइट से fry करेंगे उसके बाद में पलट कर दूसरे साइट से भी fry कर लेना है बस हम इसे बहुत ज़ादा cook नहीं करना है क्योंकि अंदर जो हमने कीमे की filling आट की है वो already cooked है तो बस इस पर एक अच्छा सा कलर आने तक हमने से fry कर लेना है तो बस दो से तीन मिनट में इस पर एक बहुत ही अच्छा सा कुपसूरत कलर आ चुका है निकाल लेना है सारे rolls को और ये लीजी हमारे बहुत ही मज़े के ये कीमे bread rolls बनकर तयार हो जाते हैं तो खाने में भी बहुत ही ला जवाब लगते हैं साती में बहुत ही quick से recipe है serve कर लेते हैं इसे किसी भी तरह कि आप चटनी के साथ serve कीजिए especially ये green chutney के साथ बहुत ही मज़ेदार लगते हैं आप भी इन bread rolls को ज़रूर try कीजिए उमीद करती हूँ आपको ये recipe बहुत अच्छी लगेगी और अगर आपको मेरी ये recipe अच्छी लगी है तो वीडियो को like कीजिए चैनल को subscribe कीजिए वीडियो के नीचे जो red subscription का button है उसे click कर दीजिए फिर मिलते हैं किसी नई recipe के साथ till that time bye bye and take care झाल